आप सभी स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel that is Unacademy CLAT. और यहाँ पर हमारी कोशिश है कि CLAT 2024 एग्जामिनेशन में आपको बहुत अच्छा रैंक जो है वो हम दिलवाएँ। एंड जैसा कि आप लोगों ने बहुत सारे मैसेजेस मुझे किए, जहाँ पर एक कॉमन मैसेज मुझे दिखा कि sir what should be our daily routine, हमारा दिन जो है वो कैसे शुरू होना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें हैं जो हम हर दिन करें ताकि हम इफेक्टिव वे में अपने दिन को यूटिलाइज कर सकें and at the end of the day हम प्रोडक्टिव तरीके से अपने एग्जामिनेशन की तरफ एक कदम और आगे बढ़ा सकें। तो इन सभी चीज़ों पर आज बात करेंगे, बहुत ही डिटेल डिस्कशन होगा। बट उससे पहले आपसे गुजारिश होगी कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then you are missing on a lot of good things. तो जल्द से जल्द वो सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दीजिए and at the same time इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि और ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो जो है वो पहुंच सके। तो आज हमारा जो डिस्कशन का टॉपिक होगा that is कि DAILY TIME TABLE PLAN क्या होना चाहिए फॉर CLAT 2024। बट इस चीज़ को समझने से पहले कुछ बातें हैं जो मैं आपसे करना चाहता हूँ, और वो ये है कि there is a person known as, जिनको हम बहुत फेमसली जाना करते थे with the name Thomas Alva Edison. जी हाँ, थॉमस एल्वा एडिसन जो हैं उन्होंने एक बहुत प्यारा सा कोट दिया था। उनका कहना था कि good fortune is what happens when opportunity meets the planning. कहने का मतलब अगर आपके पास आज अपॉर्चुनिटी है कि आप अच्छे कोचिंग इंस्टीट्यूट में अपना जो है आपने सब्सक्रिप्शन ले रखा है एंड उसके बाद आप अच्छी मेहनत करके तैयारी करके पढ़ रहे हैं, लेकिन इफ़ इन केस आपने प्लानिंग नहीं करी है तो इट इज़ लाइक कि शायद आप उस चीज़ को उतना अच्छे से नहीं पा सकते जितने अच्छे से आपने सोच रखा है, जितना रैंक आपने टारगेट कर रखा है। इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि आप वो अचीव ना कर पाएँ, क्योंकि अगर आपको वो चीज़ अचीव करनी है then you need to know कि गुड फॉर्च्यून एक व्यक्ति के साथ तभी होगा जब अपॉर्चुनिटी जो उसको मिल रही है उसको वो सही तरीके से प्लानिंग के साथ लेकर चले। एंड एलन लेकिन जी ने भी यही कहा था that failing to plan is basically planning to fail. ये सारी चीज़ें मैं आपसे क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि मैं आपको ये एहसास दिलाना चाहता हूँ कि अगर आप कुछ भी कार्य कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल अभी चूंकि हम बात कर रहे हैं CLAT 2024 की, तो अगर आप इस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो the very first step that is required to be done is to plan things, to plan your day, to plan your weeks, to plan your months. कौन सी बुक्स आप यूज़ करोगे, कौन सा मटेरियल आप रेफर करोगे, कौन सी मॉक सीरीज़ जो है, मॉक टेस्ट सीरीज़ जो है वो आप रेफर करेंगे। ये वो सारी चीज़ें हैं जो आपको पहले ही बैठ के एक बार में प्लान करके रख लेनी है, right. So this is the importance of planning. So आप सबसे पहला स्टेप जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि please do take a pause, क्योंकि लाइफ में कभी-कभी रुकना ज़रूरी है। किस चीज़ के लिए? एक लंबी छलांग लेने के लिए, है ना। तो रुकिए, एनालाइज करिए, प्लान करिए एंड उसके बाद आगे बढ़िए। तो प्लानिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले देखते हैं कि आखिर CLAT एग्जामिनेशन में कौन-कौन से सब्जेक्ट मैटर्स पे हमको टेस्ट किया जाता है। तो जैसा कि आपको by now you must be aware कि इसमें पाँच फ्रंट्स हैं जिन पर आपको टेस्ट किया जाएगा। एक होगा English, then the other would be current affairs, then the next would be legal reasoning, next would be logical reasoning and the last one would be quantitative techniques. ठीक है, अब जब आपको पता है कि ये सारे अलग-अलग फ्रंट्स हैं, there can be one girl named as Alisha, then can be another girl named as Ragini, there can be a guy named as Farman. ऐसे अलग-अलग बच्चे हो सकते हैं। हो सकता है कि अलीशा जो है उसका लॉजिकल रीजनिंग बहुत अच्छा है, हो सकता है रागिनी जो है उसकी हैबिट है न्यूज़पेपर रीडिंग की बचपन से एंड उसको जो है current affairs में इंटरेस्ट है तो उसका current affairs अच्छा है। हो सकता है फरमान जो है वो मैथ्स में बहुत अच्छा है। अब ऐसे ही आपको अपने बारे में आइडेंटिफाई करना है कि आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं और आपकी वीकनेसेस क्या है। The moment you identify these, आप ये समझ के चलिए आधा काम आपका हो गया। तो सबसे पहले आप ये आइडेंटिफाई करें कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है और आपकी वीकनेस क्या है। एंड कोई शर्म नहीं है इस चीज़ को एडमिट करने में कि yes this is my weakness, because the moment you identify something as your weakness, you have identify one of your strength कि अब मैं इसको मजबूत कर सकता हूं, अब मैं इसको स्ट्रांग बना सकता हूं। ठीक है, तो सबसे पहले वीकनेस को आइडेंटिफाई करिए and then let's plan to change it into our strength. ठीक है जी, अब जब आपने अपनी, अ, जो स्ट्रेंथ है और अपनी वीकनेसेस हैं इन चीज़ों को एनालाइज कर लिया, now what you need to keep in mind is time table बनाने से पहले कि there is something which is known as the newspaper. Newspaper का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है, मैं ये आपको साफ-साफ बता दे रहा हूँ। वाई? बिकॉज न्यूज़पेपर जो है वो आपको मदद करेगा पूरे के पूरे CLAT एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर करने के लिए। इट इज़ नॉट जस्ट कि न्यूज़पेपर से आप current affairs जो है वो पढ़ रहे होंगे, क्योंकि न्यूज़पेपर में जो current affairs आता है वो हम आपको बाद में मैगजीन्स के तौर पे भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन न्यूज़पेपर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो होती है एडिटोरियल्स। न्यूज़पेपर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो होती है आपकी वो र-, रीडिंग हैबिट डेवलप करता है। न्यूज़पेपर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो होती है कि वो आपकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स को स्ट्रॉन्ग करता है। इसीलिए न्यूज़पेपर जो है वो ना केवल आपके current affairs में काम आएगा, वही आपके लीगल रीजनिंग में भी काम आएगा, वही आपका जो है इंग्लिश में भी काम आएगा। यानी एक पर्टिकुलर सोर्स आपके बहुत सारे फ्रंट्स को कवर कर रहा है। Guys and girls, you can definitely Not even think of ignoring this particular source, ठीक है। उसके बाद कुछ बच्चे जो हैं वो क्वांट को बहुत हल्के में लेते हैं। अब जैसा कि आपको पता है pattern जो है वो चेंज हो चुका है, 120 क्वेश्चंस होंगे, बट एज ऑफ नाउ आपको और हमको ये नहीं पता है कि वो 120 क्वेश्चंस होंगे उसमें से कितने क्वेश्चन किस पर्टिकुलर सेक्शन के होंगे, या फिर अगर जिस सेक्शन के भी हैं तो उसमें पैराग्राफ्स कितने ज़्यादा लेंदी आएँगे। इन सभी चीज़ों के बारे में हमको अभी कोई आइडिया नहीं है। CLAT ने हमको सिर्फ इतना बताया कि क्वेश्चंस हमने रिड्यूस कर दिए लेकिन सेक्शंस उतने ही रहेंगे, राइट। तो अब हमें क्या करना है, आपको ये इंश्योर करना है कि आप किसी भी सेक्शन को छोड़ के ना जाए। इफ इन केस, जो कि मेजॉरिटी ऑफ बच्चों को इशू होता है, sir quant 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 and quant हमसे नहीं बनता। अगर आपसे क्वांट नहीं बनता है तो उस चीज़ को आप एक्सेप्ट करें एंड नाउ आइडेंटिफाई कि किसको किस तरीके से आप जो है स्ट्रॉन्गर बना सकते हो। द ओनली वे इज कि आप टॉपिक वाइज अप्रोच करें। What needs to be done is कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को उठाकर देखिए, आप ये एनालाइज करिए कि आखिर जो क्वेश्चंस आए हैं उनको सॉल्व करने के लिए मुझे कौन-कौन से टॉपिक्स बहुत अच्छे से बनने चाहिए। आप उसकी एक प्रायोरिटी लिस्ट बनाइए एंड उसके हिसाब से आप अपना जो है प्रिपरेशन करिए एंड टॉपिक टू टॉपिक आप क्वांट को कवर करते रहिए। Next is yes, practice is something which is very much required and revision जो है इसके लिए आप ज़रूर समय डालें, क्योंकि अगर आप सिर्फ और सिर्फ रीड कर रहे हो, लेट सपोज आपने जून मंथ की, अ, जो मैगजीन है current affairs की वो आपने रीड कर ली एंड यू आर थिंकिंग कि आपको सब याद रह जाएगा। Trust me, out of my personal experience I am telling you, आपको उस समय ज़रूर लगेगा कि ये चीज़ हमें याद रहेगी, बट द मोमेंट आप उसको पढ़े हुए एक दो दिन होंगे आप सब कुछ भूल चुके होंगे, एवरीथिंग विल वैनिश। एंड तभी हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, रिविजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड यही चीज़ मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि ब्रूसली साहब जो है इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था, इनके द्वारा किया, कहा गया था that I fear not the man who has practice 10,000 kicks once. मैं उस व्यक्ति से नहीं डरता जिसने 10,000 मूव्स जो हैं एक एक बार तैयारी कर रखी है, बट रादर मैं उस व्यक्ति से डरता हूँ जिसने एक किक को 10,000 टाइम्स प्रैक्टिस कर रखा है। So that is the power of practicing, that is the power of repetition, that is the power of revision. तो आपको भी यही करना है, आपको एक पर्टिकुलर सोर्स पकड़ के चलना है एंड उसके मल्टीपल रिविजन्स जो हैं वो आपको करने हैं, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज़ आपको जो ध्यान में रखनी है वो है मॉक्स। मॉक टेस्ट देने से बच्चे बहुत ज़्यादा कतराते हैं। I don't want you guys कि आप ऐसा करें, बट रादर आपको क्या करना है, ये आपको आइडेंटिफाई करना है कि आप रेगुलर मॉक्स दे रहे हो and at the same time आप उन मॉक्स को कम से कम 1 से 2 घंटे दे रहे हो एग्जामिनेशन देने के बाद। Why am I saying that? क्योंकि जब हम मॉक्स की बात करते हैं, इट इज़ नॉट जस्ट कि ये टेस्टिंग प्रोसेस है, इट इज़ नॉट जस्ट कि ये टेस्टिंग प्रोसेस है, बट रादर इसके साथ साथ ये आपका लर्निंग प्रोसेस भी है।
जब आप मॉक्स देते हैं ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स होंगे, ऐसे बहुत सारे current affairs होंगे, ऐसे बहुत सारे लीगल, अ, इश्यूज होंगे जो आपने कभी सुने नहीं होंगे, उस मॉक में आपको देखने को मिलेंगे। वो आपके सही तो नहीं हुए होंगे क्वेश्चन, आप ये समझ लोगे मेरे क्वेश्चन गलत हुए, आगे बढ़ जाओगे, डिप्रेशन में आ जाओगे, मॉक्स देना बंद कर दोगे। This is not the approach. The right approach is जो क्वेश्चंस आपके गलत हुए हैं, जो टॉपिक्स आपके गलत हुए हैं, अब आपको उन टॉपिक्स को, उन क्वेश्चंस को वापस से एनालाइज करना है। उस टॉपिक के अराउंड अब आप, आप, अगर अब आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए वो आपसे बनना चाहिए। That should be the approach. तो मॉक्स को करने के बाद आपको एनालिसिस जो है उसका करना है। This is something which you definitely need to keep in mind, right. इसके बाद अब हम देखें अगर कि एक आइडियल टाइम टेबल किस प्रकार से होना चाहिए, तो सबसे पहले आपको ये आइडेंटिफाई करना होगा और ये समझना होगा कि टाइम टेबल आपको बनाना कैसे। I would say आप जो है एक फनल डाउन अप्रोच का यहाँ पर यूज़ करें। When I say funnel down approach, सबसे पहले आपको जो है अपने मंथली टारगेट्स बनाने हैं। मंथली टारगेट्स कहने का मतलब कि मैं इतने इतने समय में, एक महीने में मैंने लीगल का कॉन्स्टिट्यूशन एंड कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर देना है, अगले महीने में मुझे ये ख़त्म कर देना है, अगले महीने में ये ख़त्म कर देना है। इस प्रकार से आपके मंथली टारगेट्स होने चाहिए। उसके बाद इन मंथली टारगेट्स को आप वीकली ब्रेक डाउन करें and once you have done that इनको आप डेली टारगेट्स के रूप में ब्रेक डाउन करें। प्लीज़ मेक श्योर कि ये जो डेली टारगेट्स हैं वो आपके डुएबल हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं एक दिन में पूरा कॉन्स्टिट्यूशन कर लूँगा, which you and I very well know कि नहीं हो पाएगा, पॉसिबल ही नहीं है। तो अगर डुएबल नहीं होगा तो आपको बुरा लगेगा, आपको बुरा लगेगा, आप एक समय के बाद करना छोड़ दोगे और उसके बाद डिप्रेशन में चले जाओगे, आप अपना एग्जाम बिगाड़ लोगे। This is something which I don't want you guys to do. तो क्या करना होगा हमको, आप जो है ऐसे टारगेट्स बनाएँ जो कि डुएबल है। एंड अब जब ये टारगेट्स बन जाए ना, देन आप कुछ भी हो जाए, you should not be breaching these targets. It should be your regular practice कि आप इसको मॉनिटर करें कि आपके सारे टारगेट्स जो हैं वो कंप्लीट हो रहे हैं। एंड द मोमेंट आपके टारगेट्स कंप्लीट होते हैं उस समय ट्रीट योरसेल्फ। जो भी चीज़ आपको करना पसंद है, take out time for that. क्योंकि हम, हम ह्यूमंस ऐसे ही हैं, हम जब अपने आप को अच्छे से ट्रीट करते हैं, अपने आप को अच्छे से, अ, खिलाते हैं, घुमाते हैं, तो ऑब्वियसली हमें हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होते हैं। एंड हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होंगे तो आप और ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई करोगे। तो this is a kind of a virtuous circle. मैं इसको विशियस सर्कल नहीं बट वर्चुअस सर्कल बोलूँगा कि अगर आपके अच्छे हार्मोन्स रिलीज होंगे, हैप्पी हार्मोन्स, तो आपका पढ़ाई में मन लगेगा, पढ़ाई में मन लगेगा तो टारगेट्स कंप्लीट होंगे, टारगेट्स कंप्लीट होंगे तो हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होंगे और ये साइकिल जो है वो चलती जाएगी। तो अल्टीमेटली आपको खुश रहना है, खुश रहने के लिए आपको टारगेट्स कंप्लीट करने हैं, टारगेट्स जब कंप्लीट हो जाए तो आपको अपने आप को ट्रीट करना है। If in case you like eating like me, if in case आप बहुत फूडी हो तो आप जाके बाहर बहुत सारा जो है अच्छा सा कुछ खाएँ, but make sure that is healthy, कहीं वो आपकी हेल्थ को ना बिगाड़े, ठीक है। तो this is the very first step that you need to do कि आपको monthly, weekly and daily targets जो है वो बनाने हैं।
जब आप डेली टारगेट्स बना रहे हो तो सबसे पहले ये आपको तय करना है कि कम से कम एट टू टेन आवर्स की डेडिकेटेड स्टडीज़ हमको चाहिए। हमको नहीं चाहिए कि आप सोलह घंटे पढ़ें, अठारह घंटे पढ़ें, जो कहते हैं let them say. I just want you guys कि यहाँ से हर दिन आप आठ से दस घंटे की पढ़ाई जो है डेडिकेटेड रूप में दे दें। व्हेन आई से डेडिकेटेड रूप में, वो यह टाइम होना चाहिए जब ऐसा नहीं होगा कि आप गैजेट्स आपने आसपास रखे हुए हैं, आप मोबाइल चला रहे हो, आप रील्स देख रहे हो, आप शॉर्ट्स देख रहे हो, आप जो है मैसेजेस कर रहे हो, व्हाट्सएप कर रहे हो। This is not what I want. Snapchat को थोड़ी देर के लिए शांत कर दो, मत बताओ ना किसी को कि आप पढ़ाई कर रहे हो। It is not required. What is required is कि ये एट टू टेन आवर्स का डेडिकेटेड स्टडी टाइम आप दे रहे हैं। अब ये जो एट टू टेन आवर्स का डेडिकेटेड स्टडी टाइम है, इसको आपको ब्रेक डाउन करना होगा इनटू डिफरेंट स्लॉट्स। जैसे कि स्लॉट वन जो होगा, इस स्लॉट में मैंने न्यूज़पेपर पढ़ना है। स्लॉट टू जो होगा, इस स्लॉट में मुझे लेट सपोज एक सब्जेक्ट जो है वो पढ़ना है, जैसे कि लीगल रीजनिंग अगर मैं पढ़ रहा हूँ। फिर एक स्लॉट थ्री होगा, इस स्लॉट थ्री में मुझे जो है क्वांट करना है। इस प्रकार से आप अलग-अलग स्लॉट्स जो हैं वो बना सकते हैं। Now a kind of a ideal slot की अगर बात की जाए नंबर ऑफ स्लॉट्स, तो आई वुड से कि आप तीन स्लॉट्स लेकर चलें। पहले स्लॉट में आपको करना क्या है, सबसे पहले उठकर आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है। जब बात आती है न्यूज़पेपर पढ़ने की, इट इज़ नॉट दैट कि आपको line to line word to word पढ़ना है। यू शुड नो कि प्रीवियस ईयर एनालिसिस के बाद, आपके सिलेबस के एनालिसिस के बाद व्हाट आर दोज थिंग्स जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्या note making from newspaper is important? I never suggest that. Why? Because there are coaching institutes, there are good institutions जो आपके लिए current affairs की मैगजीन बनाकर दे रहे हैं। तो ये तो वही बात हो गई कि मम्मी ने आपको खाना पका कर दिया, आप कह रहे हो नहीं मम्मा मैं इसको फिर से पका के खाऊंगा, तो ये कुछ सेंस नहीं रखता, राइट? तो इससे बेहतर ये है कि न्यूज़पेपर को आप अंडरस्टैंडिंग के लिए रखें एंड उसके बाद आप जो current affairs मैगजीन है उससे आप current affairs को कवर करने की कोशिश करें। Once you have read the newspaper and current affairs, आपका स्लॉट वन जो है वो खत्म हो जाएगा। This is a slot which will go perpetual till your examination. कहने का मतलब ये वो स्लॉट है जिसको आप मिस कर ही नहीं सकते। current affairs आपको पढ़ना ही पढ़ना है, न्यूज़पेपर आपको पढ़ना ही पढ़ना है। सेकेंड स्लॉट जो होगा, यहाँ पर आप जो है क्या कर सकते हो, अपना लीगल रीजनिंग का सब्जेक्ट चला सकते हैं। लीगल रीजनिंग में भी I would suggest start with the constitution of India, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की अंडरस्टैंडिंग अगर आप डेवलप कर लेते हो वो आपको न्यूज़पेपर पढ़ने में भी मदद करेगा, current affairs में भी मदद करेगा, इंटरनेशनल अफेयर्स को भी समझने में मदद करेगा एंड लीगल इश्यूज में तो डेफिनेटली वो आपको मदद करने ही वाला है, राइट। इसके अलावा जो आप स्लॉट रख सकते हो वो आप इंग्लिश का रख सकते हैं। इंग्लिश में अगर आपको लगता है कि आपको वोकैब के लिए अलग से टाइम निकालना है जो कि आप इस न्यूज़पेपर रीडिंग से नहीं निकाल पा रहे हो, तो फिर आप उसके लिए एक, अ, जो सेकेंड स्लॉट है उसमें थोड़ा सा टाइम रख सकते हैं। फिर आएगा आपका थर्ड स्लॉट। थर्ड स्लॉट जो होगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लॉट है क्योंकि यहाँ पर हम फोकस कर रहे होंगे हमारे क्वांट पे एंड रीजनिंग पे। This should be the approach कि थर्ड स्लॉट जो हमारा होगा, क्योंकि आप दिन भर से थक चुके होगे, शाम तक का आपका समय आएगा और इस समय आप कुछ नई चीज़ जो है अपने ब्रेन में इनपुट करने से थोड़ा सा कतराओगे, आप जितने फैक्ट्स फिगर्स हैं इनको याद करने से थोड़ा सा कतराओगे। तो रादर आप इस चीज़ का यूटिलाइजेशन कैसे करें कि आप इस समय रीजनिंग या फिर क्वांट जो है उसके टॉपिक्स आप धीरे-धीरे करके ख़त्म करना चालू कर दें, ठीक है। इन सभी चीज़ों के अलावा, इन सभी चीज़ों के अलावा आपने अपने शेड्यूल में एक चीज़ और इंक्लूड करनी है, and what is that one thing? Mock test. Mock test आपको हफ्ते में कम से कम दो देने ही देने हैं। जितना ज़्यादा आप टेस्ट दोगे उतना ज़्यादा आप एग्जाम लाइक जो एटमॉस्फेयर है उसके लिए आप अक्वेंट होंगे, उसके आप इजीली अडेप्ट कर पाओगे। एंड जो बच्चे बेचारे बहुत सारा पढ़ते हैं और एग्जामिनेशन वाले दिन जाकर उनका एग्जाम बिगड़ जाता है, वैसी स्थिति आपकी नहीं आएगी क्योंकि आपने कंटिन्यूसली बहुत सारे मॉक्स ऑलरेडी दे रखे होंगे। तो जब CLAT का एग्जामिनेशन होगा जिस दिन दिसंबर में, that would be just yet another examination for you, yet another mock test for you, right? So this is how, or rather these are the points which should be incorporated in your timetable. Take out time for yourself, identify your strengths and make sure कि आप इन सभी पॉइंट्स को इंक्लूड करके अपने लिए टाइम टेबल बना रहे हैं। जब आप current affairs की मैगजीन पढ़ रहे हो, अगर आप उसको सिर्फ रीड कर रहे हो, trust me it will make no sense. You will have to read it, you will have to remember the facts, you will have to revise it, you will have to recall it and you will have to reproduce them, right? तो ये वो चीज़ें हैं जो आपको current affairs magazine के बारे में पता होनी चाहिए। तो multiple revision is something which will be required. तो अगर अभी तक आपने अपने टाइम टेबल में ऐसा नहीं इन, अ, जो है, अ, रखा हुआ है कि आप उसके मल्टीपल रिवीजन करें, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप ये पॉइंट को भी अपने टाइम टेबल में इनकॉर्पोरेट करें, ठीक है। विद दिस, uh, आई बिलीव कि आपके जितने भी क्वेश्चन एंड क्वेरीज हैं relating to the time table वो मैंने एड्रेस किए होंगे। इसके अलावा भी अगर आपके कुछ पॉइंट्स हैं, आपको बहुत अच्छे से पता है, you can very well connect with me on Telegram. उसके लिए करना कुछ नहीं है, आपको ये जो पर्टिकुलर क्यू आर कोड दिख रहा है इस क्यू आर कोड को स्कैन करें, या फिर आप टेलीग्राम पे बीइंग आदित्य राय के नाम से भी सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप ये सर्च करोगे ये चैनल आपको देखने के लिए मिलेगा, जहाँ पर मैं डेली अपडेट्स डालता रहता हूँ about all the classes and at the same time वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो न्यूज़पेपर के हैं उसका पीडीएफ में भी मैं वहाँ पर आपको देता रहता हूँ। इसके अलावा इफ़ इन केस आपको लीगल रीजनिंग में कोई भी इशू आ रहा है तो you very well know this is me Aditya Rai, your legal reasoning and legal current affairs expert. तो मैं आपकी यहाँ पे मदद करने के लिए तैयार हूँ। जी हाँ, मैंने आपके लिए डेडिकेटेड एक लीगल रीजनिंग और लीगल, अ, current affairs का कोर्स Unacademy पर लॉन्च किया है, जो कि शुरू होने वाला है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून 2023 से। एंड अभी आपको ये हैवी डिस्काउंट पे देखने को मिलेगा। On my special request Unacademy ने इसको कंसिडर किया है एंड जो कोर्स आपको एट ट्रिपल नाइन का मिलने वाला था, Unacademy is trying to give them to you at seven triple nine. But what I feel is कि ये अभी भी थोड़ा सा ज़्यादा प्राइस है एंड I want कि इसको थोड़ा और अफोर्डेबल बनाया जाए ताकि आप जो है क्वालिटी के साथ अफोर्डेबिलिटी जो है उन सभी चीज़ों को यहाँ पर कंसिडर कर सकें। तो इसीलिए I have requested them and they have given the power to me by this code which is known as bar five. Bar five being Aditya Rai army, जिसका आप सभी हिस्सा हैं, इस बार फाइव कोड को आप लगाएँ। जैसे ही आप बार फाइव कोड अप्लाई करोगे, ये जो प्राइस है एट ट्रिपल नाइन का, ये पूरा का पूरा नीचे आ जाएगा और आपको देखने को मिलेगा सिर्फ और सिर्फ फाइव ट्रिपल नाइन में। यानी बार फाइव कोड लगाने के बाद आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का और डिस्काउंट देखने को मिलेगा इस कोर्स में। अब जब आप इस कोर्स में पढ़ रहे होगे, trust me, you will not require to do anything else for your legal reasoning part. आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाया जाएगा, यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाया जाएगा, यहाँ पर टॉर्ट्स पढ़ाया जाएगा, यहाँ पर आईपीसी पढ़ाया जाएगा। इन सभी सब्जेक्ट्स को पढ़ने के साथ-साथ जितने भी लीगल इश्यूज, कंटेम्प्रेरी इश्यूज आपके न्यूज़ में चल रहे हैं, फॉर एग्जांपल जैसे कि last year surrogacy act was in news, so surrogacy act से सवाल आपको देखने को मिला, या फिर criminal identification code was in news, तो उससे आपको जो है, अ, एक पैराग्राफ देखने को मिला। सिमिलरली अगर इस साल जो भी चीज़ें न्यूज़ में होती हैं उनको हम रेगुलरली यहाँ पर कवर करेंगे ताकि सारे के सारे पैराग्राफ्स जो आप एग्जामिनेशन हॉल में देखें उनका आइडिया आपको पहले से ही हो, उसका सब्जेक्ट मैटर आपको पहले से ही पता हो, ताकि लीगल रीजनिंग आपके लिए लिटरली एक केक वॉक की तरह हो, राइट जी। इसी के साथ साथ अगर आप Unacademy के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आपको बता देते हैं वॉरियर्स बैच ट्वेंटी नाइन्थ जून से चालू हो रहा है and this is a one batch for every law entrance examination for the year 2024. That means ये आपको CLAT, AILET, MHCET, SLAT and LSAT इन सभी के लिए मदद करेगा, जहां पर आपको India के बेस्ट टॉप एजुकेटर्स जो हैं वो पढ़ाने वाले हैं। That is, this is me, Aditya Rai, Keshav Malpani sir, Vaishnavi Pandey madam, Pooja madam and Agnimitra Aman sir. तो अगर आपने अभी तक डिसाइड नहीं किया था कि आपको शुरुआत कैसे करनी चाहिए, then I believe that this is the best batch for you, जिसमें आपको हैंड होल्डिंग कराई जाएगी and you will definitely be in a position to crack the examination. However, इस बैच को भी अगर आप डिस्काउंटेड प्राइस पे परचेस करना चाहते हैं, you very well know Unacademy portal पे आप बस ये कोड अप्लाई करें, जिस भी कोर्स को आप खरीदना चाहते हो, जो भी सब्सक्रिप्शन आप लेना चाहते हो, Unacademy के पोर्टल पे जितना भी मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सकता है वो आपको इस पर्टिकुलर कोड की मदद से देखने को मिलेगा। इनके साथ ही अगर कुछ बच्चे हैं जो 2025 की तैयारी कर रहे हैं, उनको बता देते हैं कि सर 25% का ऑफ हैवी डिस्काउंट अभी चल रहा है प्लस एंड आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे Unacademy के, तो आप इसको अवेल कर सकते हैं अभी के अभी जाकर। एंड अगर आप 12 मंथ्स या 18 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन प्लस का लेते हो या फिर आइकॉनिक का कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हो यूजिंग द कोड बार फाइव, तो आपको ऑटोमेटिकली रजिस्टर कर दिया जाएगा CLAT अश्योर प्रोग्राम में। CLAT अश्योर प्रोग्राम यह इंश्योर करता है कि आपका CLAT में सिलेक्शन हो जाए। इफ इन केस नहीं होता है, देन नेक्स्ट ईयर का जो अटेम्प्ट होगा that will be completely on Unacademy. कहने का तात्पर्य कि आपके नेक्स्ट ईयर का पूरा का पूरा कोचिंग का जिम्मा जो है वो Unacademy उठाएगा, आपको एक साल का प्लस सब्सक्रिप्शन जो है वो पूरी तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। इसी के साथ साथ कुछ बच्चे जो स्कॉलरशिप टेस्ट जो है उसमें अपीयर होना चाहते हैं, आपको बता देते हैं second of July is the day जिस दिन आपका स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है टू पी एम। जाके अपने आप को रजिस्टर कराओ, this is completely free of cost. And अगर आप टॉप 500 में भी आते हो तो you will get to see maximum discount over here. ठीक है, तो जाइए अपने आप को रजिस्टर करिए and get yourself a good scholarship. With this, I would like to take your leave. Thank you so very much guys for your valuable love, care and support. My name is Aditya Rai. Keep studying, keep grilling. Jai Hind, Jai Bharat.